दोस्तों, स्वागत है आपका amplifier World चैनल में। देखिए, मैंने मार्केट से ये 2.1 इस चैनल का ये home theatre board purchase किया है। हालांकि ये बहुत ही नॉर्मल है, बीस तीस आई सी से बना हुआ है, लेकिन इसमें ख़ास बात ये होती है कि इसका बेस जो है काफ़ी अच्छा होता है home theatre में, जब भी आपने सुना होगा। तो मैंने इसको इसलिए ख़रीदा है कि इसके अंदर ऐसे क्या चेंजेस किए जाते हैं कि जिससे इसका साउंड इतना अच्छा आता है और वो चेंजेस हमें इंटरनेट पर अवेलेबल सर्किट में दिखाई नहीं देता। तो चलिए देखते हैं इसका circuit diagram कैसा है। यहाँ पर देखिए power supply section है, ये दो कैपेसिटर, डायोड और ये ये रेगुलेटिंग आईसी फाइव वोल्ट की। तो चलिए इसका circuit diagram ड्रॉ करते हैं। देखिए power supply का जो circuit diagram है उसमें तो कोई ख़ास बदलाव नहीं है, बिल्कुल वैसा ही है जैसे कि नॉर्मल सभी एम्पलीफायर्स में होता है। देखिए बारह जीरो बारह इस प्रकार देना है। जीएनडी कनेक्शन जो जीरो कनेक्शन है दोनों कैपेसिटर के सेंटर पॉइंट पर जुड़ा हुआ है और कैपेसिटर चार हज़ार सात सौ पच्चीस वोल्ट है और अठहत्तर जीरो पाँच पर बारह वोल्ट सीधा इनपुट जाएगा पहली पिन पे, दूसरी पिन जीएनडी है और तीसरी पिन से हमें आउटपुट मिल रहा है। लेकिन आउटपुट में देखिए यहाँ पर फाइव वोल्ट का एक जीनर डायोड और एक सौ यूएफ का एक कैपेसिटर लगा है। ये कैपेसिटर लगाने से फ़ायदा ये होगा कि आपका यूएसबी का जो नॉइस होता है, कुछ अगर कैपेसिटर नहीं लगा है तो हो सकता है कुछ नॉइस आपके एम्पलीफायर में फीड हो जाता है बारह वोल्ट। और ये जो जीएनडी है यानी कि जीरो वाला वायर जो है यहाँ पर हमें जोड़ना है। तो power supply section यहाँ पर कंप्लीट होता है। तो चलिए अब amplifier section देखते हैं। दोस्तों ये TDA2030 का amplifier section कोई ख़ास नहीं है, बिल्कुल वैसे ही है जैसे इंटरनेट पर अवेलेबल होता है। देखिए इनपुट में यहाँ पर केवल आपको दो सौ तीस तेईस कैपेसिटर के जरिए इनपुट देना है, उसके पैरेलल में एक टेन के का रेजिस्टेंस होता है। और ये इस तरीके से लगाने से फ़ायदा ये है कि ये आईसी जो है मिड फ्रीक्वेंसी और हाई फ्रीक्वेंसी पे काम करेगी, लो फ्रीक्वेंसी इसमें फीड नहीं हो पाएगी। और बाकी इसमें बिल्कुल वैसे ही है, पॉजिटिव सप्लाई पाँच पे है और तीन पर निगेटिव सप्लाई है और एक सैंतालीस के का गेन रेजिस्टेंस है जो पिन नंबर दो और चार से जुड़ा है। और आउटपुट में आप देख सकते हैं यहाँ <clears throat> आउटपुट में आप यहाँ देख सकते हैं 1.5 ओम के दो रेजिस्टेंस लगाए हुए हैं, ये दोनों क्वार्टर वाट है और बिल्कुल पैरेलल किए हुए हैं। आप इसकी जगह पे चाहे तो zero point four seven one watt भी लगा सकते हैं, लेकिन इसमें स्पीकर छोटा होता है इसलिए कोई ज़रूरत नहीं है। दोस्तों ये 1.5 ओम क्वार्टर वाट की ये दो रेजिस्टेंस यहाँ पर लगी हुई है और ठीक उसी के नीचे दो रेजिस्टेंस और है जो कि दूसरे चैनल की हैं। और दोस्तों 47 के ये यहाँ पर जो गेन रेजिस्टेंस है, ये गेन रेजिस्टेंस इस किट में यहाँ पर लगा हुआ है जो कि आर वन से इंडिकेट है। और नेक्स्ट इसमें जोबल नेटवर्क जो है 4.7 ओम और 104 का कैपेसिटर लगा हुआ है जो कि यहाँ पर आपको दिखाई देगा। ये 104 का कैपेसिटर और ये 4.7 ओम की रेजिस्टेंस, ये जोबल नेटवर्क का काम करती है।
इसके अलावा दोस्तों आपने ये दो कैपेसिटर आपको दिखाई दे रहे हैं बड़े वाले, ये पॉजिटिव और निगेटिव ये सप्लाई के बीच में ये कैपेसिटर लगे होते हैं। तो ये एक थोड़ा चेंजेस है। तो यहाँ पर ये कैपेसिटर की वैल्यू 104 है, तो जो कि पॉजिटिव और निगेटिव के बीच में डायरेक्टली लगा होता है। नॉर्मली तौर पे आपने जो इंटरनेट पर अवेलेबल सर्किट देखा होगा उसमें दो कैपेसिटरों को सीरीज़ में करते हुए एक जीएनडी कनेक्शन के साथ लगाया जाता है, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है। ये 104 का कैपेसिटर पॉजिटिव और निगेटिव सप्लाई दोनों के बीच में डायरेक्टली जोड़ा हुआ है। एक्चुअली इसे हाई फ्रीक्वेंसी पे काम करना होता है, तो स्विचिंग सर्जेस को कम करने के लिए ये कैपेसिटर लेफ्ट और राइट चैनल में लगाया गया है। और जबकि लो फ्रीक्वेंसी में जहाँ पर केवल बेस की बात है तो वहाँ हाई फ्रीक्वेंसी नहीं आती, इसलिए वहाँ पर ये कैपेसिटर का यूज़ नहीं किया गया है। दोस्तों, इस किट में जो ब्राउन कलर के कैपेसिटर आपको दिखाई दे रहे हैं उनके ऊपर के नंबर को कंपनी द्वारा मिटा दिया गया था, लेकिन आजकल ऐसे ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स आ रहे हैं, मल्टीमीटर्स ऐसे आ रहे हैं कि जिनमें कैपेसिटर की वैल्यू आप डायरेक्टली कैपेसिटर पर लगा के रीडिंग ले सकते हैं। दोस्तों, अब यहाँ पर बात करते हैं दूसरे चैनल की। तो दूसरा चैनल बिल्कुल इसी की कॉपी होगा, लेकिन हम वो उस चैनल को ड्रॉ नहीं करेंगे। हमने वहाँ पर केवल उसका वॉल्यूम इंडिकेशन यहाँ पर दिखाया है और बाकी जो circuit diagram है बिल्कुल इसी तरीके से होगा जैसा का जैसे कि लेफ्ट चैनल हो रखा है। लेकिन हमें सिग्नल जो है सब वूफर के लिए यहाँ से उठाने होंगे। तो हमने बिल्कुल मेन वॉल्यूम कंट्रोल के साथ इसको कनेक्ट करने के लिए, जो कि वॉल्यूम कंट्रोल के सेंटर पिन से 22 के की रेजिस्टेंस लगाने के बाद सिग्नल उठाए हैं। डायरेक्टली यूएसबी से लेफ़्ट राइट नहीं लिया है, क्योंकि हमें मेन वॉल्यूम कंट्रोल के साथ साथ सब वूफर का भी वॉल्यूम कम होना चाहिए, इसलिए सिग्नल यहाँ से लिया है। जैसा कि ऐसा ही अरेंजमेंट इस किट में है। तो देखिए यहाँ पर एक कैपेसिटर लगता है जो कि काफ़ी ज़्यादा हाई वैल्यू का होता है, जैसे कि 10 यूएफ इस टाइप से। इसको लगाने से हाई हाई वैल्यू का कैपेसिटर लगाने से फ़ायदा ये है कि आपका जो लो फ्रीक्वेंसी है आसानी से आपके low pass filter के इनपुट तक पहुंच जाएगा। अगर आप यहाँ पर कम वैल्यू का कैपेसिटर लगाएंगे तो आपको उतनी अच्छी बेस नहीं मिलेगी। तो देखिए low pass filter बनाने के लिए यहाँ पर है 4558, ये फेमस आईसी है। तो देखिए इसका इनपुट डायरेक्टली चला जाता है पिन नंबर 6 पर, और पिन नंबर 6 और 7 के बीच में एक रेजिस्टेंस लगता है छप्पन के, ये गेन रेजिस्टेंस है। और पिन नंबर 8 पे पॉजिटिव सप्लाई 470 ओहम के रेजिस्टेंस के जरिए दी जा रही है। और ठीक इसी तरह पिन नंबर 4 पर निगेटिव सप्लाई वो भी 470 ओहम के रेजिस्टेंस के जरिए दी जा रही है। ये रेजिस्टेंस इसको सप्लाई की करंट को लिमिट करेगा और पिन नंबर 5 जो है जीएनडी से जुड़ा रहेगा। तो देखिए 470 ओहम ये और उसके बगल में ये ये दो रेजिस्टेंस है।
यहाँ पिन नंबर एक और दो को शॉर्ट कर दिया जाता है और इस शॉर्ट करने के बाद में यहाँ से हमें एक 4.7 यूएफ का एक कैपेसिटर लगाना है, जो कि हमारा आउटपुट होगा। यहाँ पर सारे कैपेसिटर के वोल्टेज आप 16 वोल्ट से ज़्यादा रख सकते हैं या 25 वोल्ट 50 वोल्ट, लेकिन आपको 16 वोल्ट से कम नहीं रखने चाहिए। तो बाकी circuit diagram मैं स्पीडली ड्रॉ कर देता हूँ इसका। दोस्तों, ये कैपेसिटर के वैल्यू के ऊपर ही आपका बेस डिज़ाइन होगा। तो यहाँ पर मैं आपको 225 रिकमेंड करता हूँ। अगर आप 225 से कम यानी कि 104 या 224 लगाते हैं तो बेस के साथ साथ आपको इसमें थोड़ी वॉइस मिलेगी, लेकिन आप अगर 225 लगाते हैं तो आपको फुल बेस मिलेगा, बाकी अदर फ्रीक्वेंसी बिल्कुल भी नहीं मिलेगी। 225 कोड के कैपेसिटर की अगर मैं बात करूँ तो ये होता है 2.2 यूएफ। देखिए यहाँ पर ये कैपेसिटर है जो कि 400 वोल्ट में है। अगर आपको कम वोल्ट का मिलता है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि मेरे पास था नहीं, लेकिन मैंने 400 वोल्ट से ही टेस्ट किया है, तो आप भी उस टेस्टिंग में देखेंगे तो आपको थोड़ा आइडिया हो जाएगा। दोस्तों, हमारे low pass filter का आउटपुट पिन नंबर एक और दो को शॉर्ट करने के बाद मिल रहा है कैपेसिटर के ज़रिए। तो ये आउटपुट हमारा मेन अब सब वूफर एम्पलीफायर के इनपुट में यहाँ पर जुड़ जाएगा और ये 100 के का वॉल्यूम कंट्रोल है जो कि पिन नंबर एक से जुड़ा है। तो चलिए इसका circuit diagram अब हम ड्रॉ कर लेते हैं। सब वूफर आईसी में इनपुट में कोई भी कैपेसिटर नहीं लगा है क्योंकि low pass filter के आउटपुट में ऑलरेडी कैपेसिटर है। इसमें ये सब जोबल नेटवर्क है और गेन रेजिस्टेंस 22 के इसमें लगा हुआ है। चलिए अब इस किट का टेस्टिंग कर लेते हैं। इस किट को ऑपरेट करने के लिए बारह जीरो बारह का एक नॉर्मल ट्रांसफार्मर लगता है। दोस्तों, इस किट को पावर अप करके हमने ब्लूटूथ से जोड़ दिया है और म्यूज़िक प्ले हो रहा है, लेकिन हमने वो कैपेसिटर नहीं लगाया जिससे बेस सिलेक्शन होता है। तो चलिए लगा के देखते हैं। दोस्तों, मैंने इसमें ये 225 लगाया है इसके low pass filter में, तो बिल्कुल भी कोई अदर साउंड नहीं आ रही, केवल बेस आ रही है। साउंड थोड़ा सा आप करते हैं।
तो दोस्तों, इसका low pass filter मुझे काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि इसमें सही क्वालिटी की बेस आ रही है और बाकी अदर फ्रीक्वेंसी को ये पूरी तरीके से सप्रेस कर देता है बहुत ही कम कंपोनेंट्स में। हाँ, आपको स्पीकर में काफ़ी फरफराहट की आवाज़ सुनाई दे रही होगी क्योंकि मेरे पास सब वूफर नहीं है। इसे हमने एक नॉर्मल स्पीकर पर टेस्ट किया है और वो भी इनक्लोज़र में कवर नहीं है, वो स्पीकर बैक साइड से वो ओपन है, इस वजह से इस टाइप की फरफराने की आवाज़ आपको आ रही होगी। लेकिन फिर भी अगर इसे इनक्लोज़र में लगाकर सब वूफर के साथ टेस्ट करेंगे आप तो आपको काफ़ी अच्छा इसका रिजल्ट मिलेगा। और मेरे ही एक सब्सक्राइबर ने इस सर्किट को बनाया है, स्पेशली low pass filter को, और उनके हिसाब, उनके कहने के हिसाब से ये काफ़ी अच्छा काम करता है। तो दोस्तों, अब आपसे विदा लेने का समय आ गया है, लेकिन मेरे बहुत सारे साथी चैनल देख रहे हैं लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, तो आज उनसे स्पेशली मैं कहना चाहता हूं कि आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि छोटी सी है दुनिया, एम्पलीफायर की दुनिया कोई बहुत बड़ी नहीं है। हम लोग आपस में यूं ही बार-बार वीडियो के ज़रिए इंटरेक्ट होते रहते हैं, तो चैनल सब्सक्राइब कर लेने में कोई नुकसान नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.